हेलो नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त प्रहलाद सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel tape films news.
दोस्तों, यदि आप Pacl सहारा व अन्य चिट फंड कंपनियों की latest update पाना चाहते हैं और साथ में हरियाणवी सॉन्ग्स, कॉमेडी वीडियो, जागरण और भजन सुनना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे आपको इस तरह का एक लाल रंग का बटन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करें और साथ ही आपको एक घंटे का निशान भी दिखाई दे रहा होगा, इस पर भी क्लिक करें। इससे आपको फ़ायदा होगा कि जब भी हमारे इस चैनल पर नई वीडियो अपलोड होती है तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिलेगी, जो बिल्कुल फ्री है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के राज्य में कांकेर में और छत्तीसगढ़ के सभी ज़िलों के तहसील में चिटफंड कंपनी में डूबी रकम वापस पाने के लिए निवेशकों की लंबी लाइन लगी हुई है और निवेशकों के लिए सरकार ने 10 अतिरिक्त काउंटर भी खोले और तीस हजार से ज़्यादा आवेदन जमा हो चुके हैं, जिसकी निवेशक राशि 50 करोड़ के पार हो चुकी है। दोस्तों, लगातार लाइन लग रही है और दोस्तों इसकी पहली तारीख थी 30 अप्रैल 2018, मगर इसे बढ़ाकर 5 मई 2018 कर दिया गया है, जिसके लिए तहसील में अपनी अपनी तहसील में जाकर आवेदन कर सकते हैं। ये देखिए, ये इतनी लंबी भीड़ है क्योंकि इन्हें पता चला था कि आज आखिरी तारीख है तीस अप्रैल को, इस वजह से अट्ठाईस तारीख को ही लंबी लाइन लगनी शुरू हो गई थी, क्योंकि दो दिन के बीच में छुट्टी थी। इस वजह से सरकार को, प्रशासन को पाँच मई तक का समय देना पड़ा और पाँच मई तक जो है आवेदन लेने के लिए कहा गया और वो भी अब अपनी तहसील में सिर्फ एक ही जगह नहीं हो रही है, अब अपनी अपनी तहसील में जाकर के आवेदन जमा कर सकते हैं। मात्र छत्तीसगढ़ वालों के लिए है। मैं बता देता हूँ कि चिटफंड कंपनी में डूबी रकम वापस पाने निवेशकों ने अंतिम दिन आवेदन जमा करने अपनी पूरी ताकत झोंक दी। निवेशकों की जिला कार्यालय में भीड़ इस कदर बढ़ गई कि जिला प्रशासन को अलग अलग दस काउंटर खोलना पड़ा। बावजूद लाइन खत्म नहीं हुई। हर काउंटर का नज़ारा ही अलग था। भीड़ के चलते रात आठ बजे तक आवेदन जमा किए जाते रहे। चलते शनिवार को निवेशक व एजेंट फॉर्म जमा करने टूट पड़े। अब तक चल रहे काउंटर की खिड़की खुलने के पहले ही वहां लंबी लाइन लग गई थी। पूरा कलेक्ट्रेट एजेंट व निवेशकों से खचाखच भर गया। स्थिति को देखते अलग अलग विकासखंड वार कार्यालय में अलग अलग काउंटर खोला गया। इसके बावजूद एक एक काउंटर में लंबी लाइन लगी थी। कमरे के बाहर बनाए गए काउंटर में भीड़ इतनी अधिक थी कि कर्मचारी काम नहीं कर पा रहे थे। इससे आवेदकों को सामने लाइन से बैठा एक एक टेबल में बुला उनका आवेदन लिया गया। यह सिलसिला रात आठ बजे तक चलता रहा। तेईस कर्मचारी इस काम में जुटे थे।
जब से आवेदन जमा करने की कार्यवाही शुरू की गई थी तब से इसके लिए अलग से कर्मचारी नियुक्त किए गए हैं। इस कार्य के लिए एक लिपिक के अलावा तीन प्यून को विधिवत ऑर्डर कर ड्यूटी में लगाया गया था। जैसे जैसे भीड़ बढ़ती गई, कर्मचारियों की संख्या भी बढ़ती गई। अंतिम दिन 10 काउंटर के अलावा कुल 23 कर्मचारी इस काम में लगे थे। अंतिम दिन 30 तारीख थी और 28 तारीख की हम बात कर रहे हैं, मगर उसके बाद 5 मई 2018 की तारीख क्लियर हो चुकी है। अभी भी तहसील में लंबी लंबी लाइनें लग रही है और देखिए आवेदन तीस हजार के पास 28 तारीख तक पहुंच चुके थे, जिसकी संख्या जो थी 50 करोड़ रुपए के पार हो चुकी थी। भीड़ बढ़ने के कारण कर्मचारियों द्वारा सिर्फ आवेदन लेकर उसे डंप किया जा रहा है। इसकी काउंटिंग व इससे जुड़ी रकम का आंकड़ा निकालना मुश्किल हो गया है। जमा रजिस्टर के अनुसार वर्तमान में पावती बीस हजार से अधिक लोगों को दी गई है। एक पावती में एक से बीस आवेदन तक शामिल है। इसके चलते आवेदन की संख्या तीस हजार के करीब मानी जा रही है। इस एक करोड़ की राशि को स्वयं के खाते में एक एजेंट जमा कराने के लिए पहुंचा था। मौका देख शहर का एक एजेंट भी निवेशकों के नाम से एक तीस करोड़ रुपए के आवेदन को जमा करने पहुंचा था। आवेदनों में निवेशकों के खाता नंबर की जगह स्वयं का खाता नंबर दिया था। आवेदनों में निवेशकों के आधार कार्ड, मोबाइल नंबर व खाता नंबर नहीं होने से उसे लौटा दिया गया। भीड़ बढ़ने पर चार काउंटर खोले गए। पूर्व में लोक सेवा केंद्र के कक्ष 26 नंबर कक्ष में ही आवेदन जमा किया जा रहा था। भीड़ बढ़ने के बाद लोक सेवा केंद्र में चार काउंटर खोले गए। दो में अकेले भानु प्रतापपुर के आवेदन तथा एक में कांकेर व दूसरे में दुर्गुकोंदल का आवेदन जमा किया गया। इसके सामने बरामदा में दो काउंटर खोले गए। इसमें चारामा व नरहर के आवेदन लिए गए। भू अभिलेख कार्यालय के सामने भी बरामदे में एक काउंटर खोल अंतागढ़ का आवेदन लिया गया। तो दोस्तों अब तीन दिन बचे हैं, पाँच मई तक ये आवेदन आप कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के जिले के प्रत्येक तहसील में ये आवेदन जमा हो रहे हैं। कोई सी भी कंपनी का हो, पीएसएल, सहारा, साई प्रसाद, कोई भी चिट फंड कंपनी जिसमें आपका पैसा डूब चुका है, वापसी नहीं मिल रहा है, आप आवेदन जमा करें। अपना आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और जो डॉक्यूमेंट्स है उनकी दो दो फोटोकॉपी कराए, एनवलप में डालकर ले जाए और जमा कर दे। तो ये प्रशासन ने मंगाए हैं, आपके पैसे मिलने में सहायता करेंगे। तो दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो नीचे लाल रंग का बटन है उस पर आप क्लिक करें और साथ में घंटे का निशान भी आपको दिखाई देगा, उस पर क्लिक करें। इससे आपको फ़ायदा होगा कि जो भी नई वीडियो हमारी अपलोड होगी वह आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। ये जो बिल्कुल फ्री है। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच हमारी वीडियो देखने के लिए।